हेलो फ्रेंड्स, आप सबका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस क्लास में हम कक्षा नौ हिंदी विषय के kshitij भाग प्रथम के अध्याय पांच Nana saheb ki putri मैना देवी को भस्म कर दिया गया के अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो क्लास शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को फोड़ दें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न दिया गया है, बालिका मैना ने सेनापति हे को कौन कौन से तर्क देकर महल की रक्षा के लिए प्रेरित किया? तो इसका जवाब हो जाएगा, बालिका मैना ने सेनापति हे को निम्नलिखित तर्क देकर महल की रक्षा के लिए प्रेरित किया। अब पहला तर्क कौन सा था? मैना ने कहा कि इस जड़ पदार्थ मकान ने अंग्रेजों का कुछ नहीं बिगाड़ा है, यानी कि आप जो मकान तोड़ रहे हो इस मकान ने तो अंग्रेजों का कुछ भी नहीं बिगाड़ा है। दूसरा तर्क दिया कि उसके पिता का मकान होने के कारण यह मकान उसे क्या है, अत्यंत ही प्रिय है। यानी ये जो मकान अंग्रेज तोड़ रहे थे वो मकान उसके पिता का मकान था, वहीं पर वो पली बढ़ी थी, इस कारण से उसे वो मकान क्या था, अत्यंत ही प्रिय था। तीसरा तर्क दिया कि अंग्रेजों के विरुद्ध शस्त्र उठाने वाले को आप सजा दीजिए। तीसरा मैना ने क्या तर्क दिया कि आप उन लोगों को सजा दीजिए जिन्होंने आपके खिलाफ शस्त्र या हथियार उठाए हैं, इस मकान ने इस मकान ने आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ा है। चौथा तर्क दिया उन्होंने कि आपकी पुत्री और मैं साथ साथ खेलती थी तब भी आप यहाँ आया जाया करते थे। मैना ने हे को कहा कि आपकी पुत्री और मैं दोनों क्या थी, अच्छी एक दूसरे की सहेली थी और आप भी हमारे यहाँ क्या करते थे, आया जाया करते थे। अगला तर्क दिया कि आपकी पुत्री की एक चिट्ठी अब तक मेरे पास है, यानी कि किसके पास थी, मैना के पास में है। इस प्रकार बालिका मैना ने सेनापति हे को अपने मकान को बचाने हेतु इन तर्कों का क्या दिया, सहारा लिया। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दो, मैना जड़ पदार्थ मकान को बचाना चाहती थी पर अंग्रेज उसे नष्ट करना चाहते थे, क्यों? यानी कि जो मैना नाम की लड़की है वो उस मकान को बचाना चाहती थी लेकिन अंग्रेज अधिकारी उसे नष्ट करना चाहते थे, ऐसा क्यों? इसका हमें कारण बताना है। तो मैना उसी राजमहल में क्या हुई थी, पली बढ़ी थी, उसी में उसकी बचपन की, पिता की, परिवार की यादें क्या हुई थी, समाई हुई थी। इसीलिए वह जड़ मकान उसके लिए भरी पूरी जिंदगी के समान था और वह उसके जीवन का क्या हो सकता था, सहारा भी हो सकता था। इसीलिए वह उसे क्या करना चाहती थी, इसलिए वह उसे बचाना चाहती थी। लेकिन इसके विपरीत जो अंग्रेज अधिकारी है, अंग्रेजों के लिए वह राजमहल उनके दुश्मन Nana saheb की क्या थी, निशानी था।
वे उनकी हर निशानी को मिट्टी में मिला देना चाहते थे ताकि देश में फिर से कोई अंग्रेजों के विरुद्ध आवाज न उठाए। इस कारण से अंग्रेज उस मकान को क्या करना चाहते थे? नष्ट करना चाहते थे। अगला प्रश्न है, सर थॉमस हे के मैना पर दया भाव के क्या कारण थे? यानी कि जो अंग्रेज अधिकारी हे थे उन्होंने मैना पर जो दया भाव दिखाया उसके क्या कारण थे? तो देखें उसके निम्न कारण थे। पहला कारण था, सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से पहले थॉमस हे Nana saheb के घर आया जाया करते थे। यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले जो थॉमस हे थे वो Nana saheb के घर पर क्या करते थे? आया जाया करते थे। इस कारण से उनकी क्या थी? उनकी उनसे पहचान थी। दूसरा, मैना उसकी दिवंगत पुत्री मैरी की क्या थी? घनिष्ठ सहेली थी और इस बात को हे क्या करते थे? हे जानते थे। तीसरा कारण क्या था? मैना के पास मैरी की चिट्ठी होने की बात सुनकर हे क्या हो गए थे? भावुक हो गए थे। और थॉमस हे मैना को अपनी पुत्री के समान क्या करते थे? प्यार करते थे। इस कारण से थॉमस हे मैना पर क्या रखते थे? दया भाव दर्शाते थे। अगला प्रश्न है, मैना की अंतिम इच्छा थी कि वह उस प्रसाद के ढेर पर बैठकर जी भर रो ले, लेकिन पाषाण हृदय वाले जनरल ने किस भय से उसकी इच्छा पूर्ण न होने दी? तो इसका जवाब हो जाएगा कि जनरल आउट्रम ने भग्नावशिष्ट राजप्रसाद पर जी भर रो लेने संबंधी नैना की इच्छा इसलिए पूरी नहीं होने दी क्योंकि वह अंग्रेज सरकार का क्या था? जनरल था और वह अंग्रेज सरकार के प्रति कुछ ज्यादा ही वफादारी दिखा रहा था। दूसरा कारण क्या था कि मैना के प्रति सहानुभूति दिखाने पर उसे अंग्रेज सरकार दंडित कर सकती थी, इस कारण उसने ऐसा नहीं होने दिया। तीसरा कारण क्या हो सकता है कि मैना को छोड़ देने पर कुछ लोग पुनः विद्रोह कर सकते थे। और अगला कारण था, जनरल कैसा था? पाषाण हृदय और असंवेदनशील व्यक्ति था। इन कारणों की वजह से उसने मैना की अंतिम इच्छा को पूरा होने नहीं दिया था। अगला प्रश्न है, बालिका मैना के चरित्र की कौन-कौन सी विशेषताएं आप अपनाना चाहेंगे और क्यों? तो इसका जवाब हो जाएगा कि मालिका बालिका मैना के चरित्र की निम्नलिखित विशेषताएं मैं अपनाना चाहूंगा। उसमें सबसे पहली विशेषता है वो है देश प्रेम की भावना। देश प्रेम की भावना कि मैना में देश प्रेम तथा देशभक्ति की भावना भरी थी। वह देश पर जान न्योछावर करने को भी क्या थी? तैयार थी। अतः देश प्रेम की भावना को मैं भी मैना की तरह अपने जीवन में लागू करना चाहूंगा।
दूसरी भावना थी या विशेषता थी, वो थी निडरता। मैना कैसी लड़की थी? मैना काफी निडर थी। महल दस्त ध्वस्त होने के बावजूद भी अंग्रेज सैनिकों के बीच निडर बनी रही। वह अंग्रेजी सेना से भयभीत होकर छिपकर अन्यत्र नहीं गई, यानी वो क्या थी? काफी निडर थी। तीसरी विशेषता थी साहसी। मैना कैसी लड़की थी? मैना साहसी लड़की थी। वह जनरल हे से अपनी बातें साहस से कह देती है। अगली विशेषता थी वाकपटुता। वाकपटुता का मतलब है कि बोलने में उस्ताद होना। मैना ने अपनी वाकपटुता से अंग्रेज सेनापति हे को महल न गिराने के लिए सोचने पर विवश कर दिया। यानी उन्होंने इस साहस के साथ सेनापति हे के सामने अपनी बात रखी कि वो भी एक बार सोचने के लिए क्या हो गए, मजबूर हो गए। अगली विशेषता थी उत्सर्ग की भावना, यानी नाना साहब के अचानक जाने और मकान गिराने के बीच वह कहीं भी जा सकती थी, पर उसने मातृभूमि पर अपनीपन देकर अपनी क्या की, उत्सर्ग की और भावना का क्या दिया, परिचय दिया, यानी कि वह अपनी मातृभूमि से जुड़े रहना चाहती थी। और अगली विशेषता है भावुकता, कि मैना जड़ पदार्थ महल से क्या करती थी, प्यार करती थी। वह महल के अवशेष के लिए भी क्या करती है, रोती है। ये गुण व्यक्ति में राष्ट्र प्रेम एवं देशभक्ति की भावना मजबूत बनाते हैं, इसीलिए मैं भी इन्हें अपनाना चाहूंगा। अगला प्रश्न है आपका, वो है टाइम्स पत्र ने छह छह सितंबर को लिखा था, बड़े दुख का विषय है कि भारत सरकार आज तक उसे दर्दान नाना साहब को नहीं पकड़ सकी। इस वाक्य में भारत सरकार से क्या आशय है? यहाँ पर जो भारत सरकार की बात कही गई है उसका मतलब क्या है? तो इस वाक्य में भारत सरकार से आशय है कि उस पराधीन भारत में ब्रिटिश सरकार के निर्देश पर चलने वाली वह सरकार जिसे कौन चलाते थे, अंग्रेज अधिकारी चलाते थे और भारतीयों पर अत्याचारपूर्ण क्या करते थे, व्यवहार करते थे। यहाँ पर केवल भारत सरकार की बात हो रही है, लेकिन असल में वो भारत सरकार वास्तविक भारत सरकार न होके अंग्रेजों की क्या थी, गुलामी वाली सरकार थी, जिसे अंग्रेज अधिकारी अपनी मर्जी से चलाते थे। अगला प्रश्न है, स्वाधीनता आंदोलन को आगे बढ़ाने में इस प्रकार के लेखन की क्या भूमिका रही होगी? तो इसका जवाब हो जाएगा कि स्वाधीनता आंदोलन को आगे बढ़ाने में देशभक्तिपूर्ण और देश के लिए अपना सब कुछ बलिदान करने के लिए प्रेरित करने वाले इस प्रकार के लेखों की महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। इस तरह के लेख पढ़कर लोगों में राष्ट्र प्रेम की भावना क्या होती है, बलवंत हो जा उठती है, यानी कि राष्ट्र प्रेम की भावना जाग उठती है।
देश के लिए कुछ कर गुजरने की तमन्ना उनके मन में भी क्या होती है, जाग उठती है। बलिदानों की गाथाएं उनमें जोश भर देती है। उनमें दासता का बंधन ऐसा लगने लगता है जैसा कोई पक्षी पिंजरे में बंद जीवन जी रहा है। तो इस प्रकार के जो लेख है, इस प्रकार के लेख आम आदमी में भी अपना सब कुछ न्योछावर करने के लिए क्या हो सकता है, आदमी प्रेरित हो उठता है। इस तरह एक न एक दिन वह अपने लक्ष्य तक पहुंच ही जाता है। यानी इस प्रकार के लेखों को पढ़कर एक साधारण व्यक्ति में भी देश प्रेम, राष्ट्रभक्ति और कुछ कर गुजरने की जोश और उमंग भर उठती है। अगला प्रश्न है, कल्पना कीजिए कि मैना के बलिदान की यह खबर आपको रेडियो पर प्रस्तुत करनी है। इन सूचनाओं के आधार पर आप एक रेडियो समाचार तैयार करें और कक्षा में भावपूर्ण शैली में पढ़ें। तो हालांकि ये प्रश्न ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ। जो जैसे एक समाचार रिपोर्ट हो रहा है रेडियो में, तो जैसे कल शाम सात बजे अंग्रेज सरकार ने कानपुर के कारागृह में वह कायरतापूर्ण कार्य कर डाला जिसका कलंक मिटाए नहीं मिट सकेगा। आपको विदित होगा कि कल आधी रात्र को Nana saheb की बालिका मैना को जनरल आउट्रम ने तब गिरफ्तार कर लिया था जब वह अपने टूटे हुए महल पर बैठकर क्या कर रही थी, रो रही थी। उसने रात को ही हथकड़ी पहनाकर कानपुर जेल में डाल दिया गया था। गिरफ्तारी के समय नन्ही बालिका ने जनरल आउट्रम से यह विनती की थी कि उसे अपने महल पर बैठकर उसे अपने महल पर बैठकर आराम से कुछ समय के लिए रोने रोने दिया जाए, किंतु आउट्रम ने उनकी यह इच्छा भी पूरी होने नहीं दी। समाचार यह है कि आज रात योजना पूर्वक उसे जलती हुई आग में डालकर भस्म कर डाला। अंग्रेज अधिकारी इसे ब्रिटिश शासन का आदेश कह रहे हैं और कानपुर की जनता इस बलिदान को पवित्र मानकर देवी मैना की क्या कर रही है, आराधना कर रही है। तो इस प्रकार आपके इस अध्याय के सभी प्रश्न हमने अच्छे से सॉल्व कर लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। बाकी आप सब जानते ही है, लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।